Hello everyone, welcome to M M academy. मैं हूं शशांक लखेरा और आज हम डिस्कस करने वाले हैं 10 अप्रैल के करंट अफेयर्स। देखिए, वीडियो थोड़ा डिले हो जाता है, ठीक है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वीडियो नहीं आएगा। वीडियोस बिल्कुल रोज आएंगे। हाँ, ये हो सकता है कि अगर आज वीडियो नहीं आया तो उसका जो है मैं कल वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा और उसमें दो दिन के करंट अफेयर्स जो है हम डिस्कस करेंगे। लेकिन मैं वीडियो जो है आपको डेली प्रोवाइड करूँगा और थोड़ा मुझे होगी दिक्कत क्योंकि मुझे और भी रिकॉर्डिंग्स करनी होती हैं, साइंस एंड टेक के लेक्चर्स होते हैं, करंट अफेयर्स होते हैं और ये करंट अफेयर्स होते हैं। लेकिन फिर भी जो है मैं बिल्कुल वीडियो लेके आऊँगा क्योंकि मुझे पता है कि जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको बहुत परेशानी होती है, क्योंकि मैं भी एक स्टूडेंट ही था और करंट अफेयर्स में जो है बहुत दिक्कत होती है। इसलिए मैंने ये सीरीज़ लेके आई है क्योंकि आपको जो है कोई परेशानी ना हो और आपको जो है अच्छा से अच्छा कंटेंट मैं प्रोवाइड करूं और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें जो है मैं यहीं पे आपको डिस्कस कर दूं और याद करवा दूं। तो हम जो है अपना वीडियो शुरू करते हैं। मैं हूं शशांक लखेरा, आप मुझको इन आईडीज़ पे फॉलो कर सकते हो और यहाँ पे जो है आप मुझसे कोई भी डाउट पूछ सकते हो। तो आगे बढ़ते हैं। श्री श्री हरिचंद्र ठाकुर जयंती जो है ये ऑब्जर्व करी गई। ये कहाँ से थे? बेसिकली ये बांग्लादेश के थे। ये बंगाल प्रेसिडेंसी में जो है इनका बर्थ हुआ था, तो बंगाल प्रेसिडेंसी में जो है ये थे। तो बांग्लादेश जो है करेक्ट आंसर है। और इन्होंने जो है एक मटुआ महासंघ बनाया हुआ था, तो मटुआ महासंघ तो ये इन्होंने बनाया हुआ था 1860 में, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये जो है बेसिकली जो वैष्णव जो है ये हिंदू थे और ये एक रिलीजियस रिफॉर्मेशन के लिए जो है इन्होंने वर्क किया हुआ है। सो ये आपको ध्यान रखना है। श्री श्री हरिचंद्र ठाकुर जी जो है ये बेसिकली बांग्लादेश से हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिंस फिलिप जो ड्यूक ऑफ एडिनबर्ग थे, ये मेंबर थे ब्रिटिश रॉयल फैमिली के, ये इनका निधन हो गया अभी हाल ही में जो है इनका निधन हो गया 99 ईयर्स की उम्र में। तो इनका जन्म जो है कहाँ हुआ था? तो इनका जो है जन्म हुआ था ग्रीस में। ग्रीस की कैपिटल है एथेंस। एथेंस वही प्लेस है जहां से ओलंपिक जो है शुरू हुए थे। अब कमेंट बॉक्स में आपको ये बताना कि पहले ओलंपिक कब हुए थे, ठीक है। सो बेसिकली किस ईयर में हुए थे ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और ये जो है हस्बैंड थे एलिजाबेथ टू जो है क्वीन, उनके ये हस्बैंड थे। सो बेसिकली ये भी जो है आपको ध्यान रखना है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। प्रिंस ऑफ प्रिंस फिलिप जो है इनका नाम है और ड्यूक ऑफ एडिनबर्ग भी इनको कहा जाता है। भारत का भारत का ही नहीं दुनिया का पहला फर्स्ट एक्सप्लोसिव ट्रेस डिटेक्टर जो है जो माइक्रो सेंसर को यूज करेगा, बेसिकली माइक्रो सेंसर टेक्नोलॉजी को इसमें यूज किया जाएगा। जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं रमेश पोखरियाल निशंक, इन्होंने जो है इसको लॉन्च किया हुआ है। अब इसका नाम क्या है ये हमको बताना है। तो ये जो पहला एक्सप्लोसिव ट्रैकर डिटेक्टर है उसका जो है नाम क्या है ये हमको बताना है। तो इसका नाम है नैनो स्निफर, नैनो टिफर नहीं है, ये नैनो स्निफर है। तो करेक्ट आंसर होगा बी, नैनो स्निफर। अब इसकी खासियत क्या है, देखिए अभी तक भारत को जो है दूसरे पे डिपेंडेंट थे हम, डिटेक्टर्स के लिए एक्सप्लोसिव जो ट्रेस डिटेक्टर होते हैं वो इंपोर्ट करना पड़ते थे, लेकिन अब जो है हमारे भारत में ही जो है ये अब डेवलप होने लगे हैं और ये हंड्रेड परसेंट जो है भारतीय मेड है। तो भारत के ही जो इंस्टीट्यूट्स हैं उन्होंने इनको बनाया हुआ है और इससे क्या होगा, तो इम्पोर्ट की जो डिपेंडेंसी है उसको हम रिड्यूस करेंगे। और ये इसकी खासियत ये है कि 10 सेकेंड में ये डिटेक्ट कर सकता है कि कहाँ पे जो है बेसिकली एक्सप्लोसिव है। तो मान लीजिए मेट्रो स्टेशन है कोई, क्या रेलवे स्टेशन है, तो वहाँ पे जो है ये बहुत बेनिफिट होगा। और इसको जो है आईआईटी बॉम्बे और आईआईटी दिल्ली ने जो है डेवलप किया हुआ है। तो IIT Bombay plus IIT Delhi, तो इन्होंने जो है इसको डेवलप किया हुआ है। इसके अलावा जो वेहांत टेक्नोलॉजी है, मतलब नैनो स्निफ जो टेक्नोलॉजी है, उन्होंने पार्टनरशिप की थी किससे, दो जो वेदांत टेक्नोलॉजी है बेसिकली जो वेहांत टेक्नोलॉजी है उनसे पार्टनरशिप की गई थी। तो नैनो स्निफ ने पार्टनरशिप की है किसके साथ, वेहांत टेक्नोलॉजी। अब आपसे एक क्वेश्चन और पूछूँगा मैं, भाभा कवच जो है ये किसने डिजाइन किया हुआ है, तो ये आपको जो है कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दो प्रश्न हो गए हैं, ठीक है। इसके पहले मैंने एक प्रश्न और पूछा था आपसे, और ये भाभा कवच भी जो है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। कमेंट जरूर करना, बिल्कुल गलत भी हो आंसर तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कमेंट बिल्कुल करना और वीडियो को लाइक भी जरूर करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लद्दाख ने प्लान किया है कि उसका जो एम्बिशियस टारगेट है, जो घर तक नल प्रोवाइड करना है, घर तक घर तक जो है पानी प्रोवाइड करना है, हर जो रूरल हाउस होल्ड है उनको ये प्रोवाइड किया जाएगा, मतलब हंड्रेड परसेंट कवरेज हो जाएगा लद्दाख में। तो ये कब तक होगा, किस ईयर तक हो जाएगा? तो 2022 तक। 2022 तक लद्दाख की जो सरकार है, बेसिकली जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है उन्होंने ये कहा है कि लद्दाख को जो है बहुत जल्द से जल्द जो है हंड्रेड परसेंट कवरेज यहाँ पे दिया जाएगा। तो सभी लोग जो है उनके घर तक जो है नल पाइपलाइन जो है वो पहुंचाई जाएगी और घर में जो है उनके नल लगाया जाएगा। तो ये 2022 तक जो है लोगों को पानी मिलेगा, तो हंड्रेड परसेंट कवरेज जो है ये हो जाएगा। अब लद्दाख की मैं बात करूँ तो लद्दाख का फॉर्मेशन कब हुआ है, तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2019 को। आपको पता है जम्मू कश्मीर और लद्दाख को अलग कर दिया गया और फिर यूटी बना दिया गया। लद्दाख में सिर्फ दो डिस्ट्रिक्ट आते हैं, एक तो है लेह और एक है कारगिल। फिर अभी हम बात करें लेफ्टिनेंट गवर्नर की, तो, तो लेफ्टिनेंट गवर्नर है आर के माथुर, राधा कृष्ण माथुर, ये लेफ्टिनेंट गवर्नर है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है जिसे हम कहते हैं Hemis national park. Hemis national park कहाँ है? तो ये लद्दाख में है और इसको 1981 में फॉर्म किया गया था, 1981 में ये बना था। और फोर्टी सेकेंड जो रामसर साइट है वो कौन सी है? तो वो है सोकर कॉम्प्लेक्स। तो सोकर लेक जो है सोकर कॉम्प्लेक्स, इसको फोर्टी सेकेंड जो है रामसर साइट डिक्लेयर किया गया है। 41 कौन सी थी? तो 41 जो थी लोनर लेक, लोनर लेक है कहाँ? महाराष्ट्र में। और फोर्टियथ कौन सी थी? तो फोर्टियथ थी हमारी सुर सरोवर, सुर सरोवर जिसे कीठम लेक के नाम से भी जाना जाता है। और ये कहाँ है? तो ये है आगरा में। तो इतनी चीजें आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब देखिए हाल ही में जो पहला ऑनलाइन डिस्प्यूट रिजोल्यूशन जो ओडीआर हैंडबुक है इसको जो है लॉन्च किया जाएगा, तो किसके साथ जो है मिलके इसको लॉन्च किया जा रहा है? तो आगामी ओडीआर नेटवर्क है, ठीक है ना, आईसीआईसीआई बैंक का भी सपोर्ट है, अशोका इनोवेटर्स फॉर पब्लिक इनका भी जो है सपोर्ट है। तो किसके साथ, किसके साथ जो है कोलेबोरेशन किया है, किस ऑर्गेनाइजेशन ने इसको जो है लॉन्च किया जा रहा है? तो ये है नीति आयोग। तो नीति आयोग ने जो है इसको लॉन्च किया है। बेसिकली नीति, नीति आयोग जो है इसको लॉन्च करेगा। और देखिए जो स्मॉल मैटर्स होते हैं ना, बिजनेस के कुछ स्मॉल मैटर्स हैं, तो उनको क्या होगा, अब ऑनलाइन जो है यहाँ पे डिस्प्यूट रिजोल्यूशन जो है यहाँ पे ला दिया गया है, तो ऑनलाइन जो है यहाँ पे काम हो जाएगा और बेसिकली छोटे जो मुद्दे हैं वो यहीं पे जो है सॉल्व कर दिए जाएंगे विथ ऑनलाइन प्रोसेस। तो ये एक हैंडबुक जो है यहाँ पे लॉन्च करी जाएगी, कल इसको लॉन्च किया जाना है। नेक्स्ट, जो Indian Council for Cultural Relations हैं उन्होंने जो सेवेंटी फर्स्ट फाउंडेशन डे है उसको सेलिब्रेट किया हुआ है। अब आपको ये बताना है कि किस ईयर में फॉर्म हुआ था। सो बेसिकली जो इंडियन, बेसिकली जो आईसीसीआर है ये एक ऑटोनॉमस जो है ऑर्गेनाइजेशन है और इसका हेडक्वार्टर आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेगा। इसको 1950 में फाउंड किया गया था बेसिकली, ठीक है। और ये जो है ना ये फाउंड किया गया था 1950 में और इसको फाउंड किसने किया था? तो अबुल कलाम आज़ाद। अबुल कलाम आज़ाद कौन है? जो भारत के फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर रहे हैं। तो ये भारत के पहले जो है एजुकेशन मिनिस्टर थे, तो ये आपको ध्यान रखना है। और अगर हम बात करें तो ये Indian Council for Cultural Relations जो है इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ देखने को मिलेगा? तो न्यू दिल्ली में है। अब इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? तो दिनेश पटनायक। दिनेश पटनायक जो है इसके, जो है बेसिकली ये डीजी हैं। और प्रेसिडेंट कौन है? तो प्रेसिडेंट हैं विनय सहस्त्र बुद्धे। ये थ्री थ्री इडियट्स के बुद्धे नहीं है वो <laughs> बोमन ईरानी वाले, मगर आप याद रख सकते हो उनसे इसको रिलेट करके कि इसके जो प्रेसिडेंट है Vinay Sahasrabuddhe. So basically remember this. और एक चीज़ आपको और ध्यान रखना है कि स्वामी, देखिए पहली बात तो ये फेस्टिवल कहाँ हुआ, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसका फाउंडेशन, मतलब इसका जो सेलिब्रेशन है वो कहाँ हुआ? तो इसका जो सेलिब्रेशन हुआ है वो चाइनीज जो एम्बेसी है बेसिकली, मतलब इंडिया की जो एम्बेसी है चाइना में, बीजिंग में, वहां पे इसको जो है किया गया है। अब बीजिंग में ही अगर आप देखोगे तो आपको स्वामी विवेकानंद जो है कल्चरल सेंटर आपको देखने को मिलेगा। स्वामी विवेकानंद जो कल्चरल सेंटर है वो आपको देखने को मिलेगा। तो ये कहाँ है? ये है बीजिंग में। तो जो इंडियन एम्बेसी है ना चाइना में, वहां पे ये आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है दुनिया का पहला जो गेमिफाइड संस्कृत लर्निंग ऐप है जिसको ज्वाइंटली जो बीजिंग के एम्बेसडर है विक्रम मिश्री, ठीक है, मतलब भारत के एम्बेसडर जो चाइना में है विक्रम मिश्री, और जो चाइनीज स्कॉलर है संस्कृत के जो वैंग बेंगवई, तो इन्होंने जो है इसको लॉन्च किया है। अब इस ऐप का नाम जो है आपको बताना है। तो ये जो समारोह हुआ है अभी बेसिकली जो हमने आईसीसीआर की बात करी है, Indian Council for Cultural Relation, ये इसी जो फाउंडेशन डे जहाँ पे सेलिब्रेट किया गया है वहीं पे जो है इसको जो है ऐप को लॉन्च किया गया है और इस ऐप का नाम है लिटिल गुरु। तो लिटिल गुरु जो है इस ऐप का नाम है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ऐप है, अब आपसे जो है पूछ सकते हैं एग्जाम में। So basically remember this. Next question है, who is the founder of NIA? National Investigation Agency के फाउंडर कौन है? तो देखिए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी अभी न्यूज़ में थी क्योंकि एक जो टेररिस्ट है उसको जो है यहाँ पे सात साल की सज़ा हुई है, बांग्लादेश का वो टेररिस्ट था, ठीक है। और तो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी कब बनाई गई थी? तो 2009 में इसको बनाया गया था, ठीक है। जब 2008 का मुंबई अटैक हुआ था उसके बाद इसको बनाया गया था और इसको फाउंड किया था राधा विनोद राजू। तो इन्होंने जो है इसको फाउंड किया था बेसिकली। और अभी प्रेजेंट में बात करूँ तो जो योगेश चंद्र मोदी हैं ये इसके चीफ है। तो योगेश चंद्र मोदी जो है इसके चीफ है और ये किसके अंडर में वर्क करती है? तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है साहब। तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में इसको ये वर्क करती है। हमारे गृह मंत्री कौन है? तो वह है अमित शाह। अमित शाह की कॉन्स्टिट्यूएंसी है Gandhinagar, which is in Gujarat. Next question है, भारत का एम्बिशियस टारगेट है कि कितने गीगावाट की जो रिन्यूएबल एनर्जी है 2030 तक हमारे पास होना चाहिए। तो ये जो है बेसिकली 450, तो 450 गीगावाट का जो है ये बेसिकली जो है रिन्यूएबल एनर्जी का टारगेट है। और हमारे जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी वो बहुत ही जल्द जो है तेईस, बाईस या बाईस तेईस अप्रैल को जो है यहाँ पे क्लाइमेट के ऊपर बहुत ही हाई लेवल जो है मीटिंग होगी जिसमें बहुत सारे देश जो है जाएंगे, बहुत सारे देश जो है उसमें पार्ट लेंगे। तो हमारे नरेंद्र मोदी जी भी जो है इसमें पार्ट लेने वाले हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। भारत कितने डोजेज जो मेड इन इंडिया वैक्सीन है वो सेशल्स को सप्लाई करेगा? तो सेशल्स और भारत के बीच में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है वर्चुअल समिट हुई है, आपको पता है। और भारत ने 100 करोड़ के वेसल भी जो है सेशल्स में इनॉग्रेट किए हैं और बहुत सारे प्रोजेक्ट को जो है इनॉग्रेट किया हुआ है। सेशल्स की कैपिटल है विक्टोरिया और ये एक अफ्रीकन नेशन है। सो बेसिकली अफ्रीका में आपको देखने को मिलेगी सेशल्स, इंडियन ओशन के पास ही वाले एरिया में ये स्थित है और सेशल्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और लेक विक्टोरिया भी आपको यहीं पे देखने को मिलेगा, तो लेक विक्टोरिया भी यहीं पे है। और भारत पचास हज़ार जो डोजेज है वो प्रोवाइड करेगा। वहीं पे भारत ने जो 1.2 मिलियन डोजेज हैं, मतलब 12 लाख जो डोजेज हैं, वो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बांग्लादेश को जो है दिए हुए हैं। तो प्रधानमंत्री जो है बांग्लादेश की यात्रा पे थे और कोविड नाइन्टीन के बाद उनकी पहली यात्रा थी जो बांग्लादेश पे उन्होंने विजिट किया। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो पचास हज़ार डोजेज जो है सेशल्स को दिए जाएंगे और ये पहली अफ्रीकन कंट्री है, ये फर्स्ट अफ्रीकन कंट्री है जो जहाँ पे मेड इन इंडिया वैक्सीन जो है वो दी जा रही है। तो पहली अफ्रीकन नेशन कौन सा है? सेशल्स जो है जिसको ये प्रोवाइड किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल यूनिकॉर्न डे ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? सो ये जो है 9 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है और 9 अप्रैल को एक बहुत इंपॉर्टेंट डे भी सेलिब्रेट किया जाता है, Winston Churchill day. Winston Churchill जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी रहे हैं यूके के और बेसिकली इनको जो है बहुत ही ज़्यादा माना जाता है यूनाइटेड किंगडम में, बहुत अच्छे जो है ये प्रधानमंत्री भी रहे हैं, ठीक है। सो जब ये बेसिकली जब वर्ल्ड वॉर चल रहा था तब उस समय जो है ये थे, और नाइन्थ अप्रैल को जो है विंस्टन चर्चिल डे जो है ऑब्जर्व किया जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ये था इंटरव्यू का, और उम्मीद करता हूँ कि आपको जो है बहुत कुछ जानने को मिला होगा। सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और ग्यारह अप्रैल के वीडियो में अब हम मिलेंगे।